Assalamualaikum student, आज की वीडियो में हम लेक्चर नंबर 35 करेंगे। लेक्चर नंबर 35 में हम इन टॉपिक को कवर आउट करेंगे, ठीक है। ये सारे तो वन बाय वन स्टार्ट करते हैं। सिलेंड्रिकल शेल होता क्या है? सिलेंडर बेसिकली आपने देखा होगा, ठीक है। ये इसकी डेफिनेशन है जो आपने याद करनी है। उसके अलावा इसका एक फार्मूला होता है, फार्मूला और डेफिनेशन याद कर लें। इसमें आपने लिखना है V is equal to area. आपको पता है वॉल्यूम क्या होता है? वॉल्यूम, अगर आपने सिलेंड्रिकल शेल का वॉल्यूम निकालना है तो आपको पता है वॉल्यूम होता है एरिया और हाइट के इक्वल। आपने पढ़ा था ना V is equal to A H, ठीक है, यही चीज़। अब हम इसको एक्सटेंड करेंगे। अब हमारे पास यहाँ पे एरिया चेंज हो जाएगा। अब हमारे पास यहाँ पे एरिया किसके इक्वल होता है? पाई आर स्क्वायर के इक्वल होता है, लेकिन यहाँ पे दो रेडियस आ जाएंगे तो पाई are to का square minus pi R one का स्क्वायर, ठीक है। इस तरह से इसको सॉल्व आउट करेंगे और हमारे पास ये चीज़ आ जाएगी, ये two pi half R two plus R one dot H R two minus R one, ठीक है। इसमें यहाँ पे देखें क्या लिखा हुआ है, volume of a cylindrical shell is equal to ये और ये दोनों सेम चीज़ें हैं। इसमें इन्होंने टू पी आई लिखा हुआ है। टू पी आई का मतलब है टू पाई, ये टू पाई होती है और पाई की वैल्यू हमेशा फिक्स होती है। मैथ में कुछ चीज़ों की वैल्यू फिक्स होती है, ट्वेंटी टू बाई सेवन, और इसको कैलकुलेट करके आप थ्री पॉइंट ऐसे, ठीक है। और इसके बाद अगर आपको कहते हैं एम सी क्यूज़ में कि how to find average radius, ठीक है, तो ये एवरेज रेडियस, ये चीज़ एवरेज रेडियस के इक्वल होती है, ठीक है। ये एच आपके पास हाइट होती है, R two minus R one आपके पास थिकनेस होती है, आर आपके पास रेडियस होता है और यानी कि एक से रेडियस से दूसरे रेडियस को माइनस करें तो आपके पास थिकनेस आ जाती है कि कितना थिक है, कितना इसका, इसकी मोटाई है, ठीक है, कितना ये थिक है। इसमें क्या कह रहे हैं, एक आपको पास फंक्शन है F of X on top, top पे है, below by X axis, X axis के नीचे है, ठीक है, और टॉप पे है, and the left by X is equal to A and right by X is equal to B. ये इसका क्या मतलब है, यहाँ पे देखें, कह रहे हैं कि आपके पास उस, उसका एक जो कोना है एक्स, ये वाई एक्सिस होता है और ये एक्स, ठीक है। तो ये एक्स एक्सिस वाली जो लाइन है, एक कोना उससे नीचे है, बिलो है, और एक ऊपर है, ये बात है। एक ये देखें, एक ये है और एक ये है, ये चीज़। और दूसरी क्या बात कह रहे हैं कि एक लेफ़्ट पे है उसका एक कोना और एक राइट पे है, यानी कि एक ऊपर है, एक नीचे है, एक राइट है, एक लेफ़्ट है, इस तरह, ठीक है। इसको बता रहे हैं, उसको ग्राफिकली बना रहे हैं। और क्या कह रहे हैं कि अगर हम इसका वॉल्यूम निकाल रहे हैं, निकाल सकते हैं, और अगर इसको हम छोटे छोटे टुकड़ों में पीस कर रहे हैं, ठीक है, काट रहे हैं, जैसे ये देखें ये, तो इसको हम S one, S two, S three का नाम दे रहे हैं, समझ आ रही है। जैसे कि हमारे पास एक पिज़्ज़ा है, ये लेट्स सपोज ये मेरे पास ये तेरा मेरा पिज़्ज़ा है, ठीक है। इसका हमने अगर वॉल्यूम निकालना है, ठीक है, ये किस कितनी जगह पे है, तो अगर मैं इसके पीसेस काट देती हूँ चार, तो फिर मुझे इसके चारों पीसेस का वॉल्यूम अलग अलग अगर मैं निकाल रही हूँ, ठीक है। तो यही वो चीज़ कह रहे हैं कि या तो आप पूरे का निकालो या उसके छोटे छोटे टुकड़े करके फाइंड आउट करो, होता वही काम है। और आपको पता है एस वन क्या होता है, आपने आपको मैंने पीछे बताया था एस वन एस टू आपके पास स्ट्रिप्स होती हैं, एस आपके पास स्ट्रिप होती है, उसकी छोटी छोटी स्ट्रिप्स करेंगे। इसी तरह आपको मैंने बताया था डेल एक्स क्या होता है, दो इंटरवल्स को सब्ट्रैक्ट करते हैं, B minus A divided by N, ठीक है। तो अगर इसके पीसेस कर रहे हैं तो del X one del X two so on, ये इसी तरह एक्स वन के भी पीसेस होंगे, ठीक है, इंटरवल्स के भी पीसेस होंगे, सारा ये वही चीज़ है। बस इसमें आपने ये याद रखना है V S is equal to वही, फिर अगर पीसेस होंगे एस के तो फिर V S one V S two so on, वही। इसमें आपने याद क्या रखना है, जो याद रखने वाली चीज़ है, ये वॉल्यूम ऑफ सिलेंड्रिकल शेल, ये एक फार्मूला याद रखना है, और एक जो ऊपर बताया है वो, ठीक है, ये और ये एक ही चीज़ है। इसमें डिफरेंस क्या है, इसमें लिमिट अप्लाई कर रहे हैं वन से लेकर, ये ओवरऑल है और ये इसके छोटे छोटे पीसेस जब हो जाते हैं। समेशन का मतलब है कि उसके अगर दस पीसेस हैं तो दस पीसेस को अलग अलग फाइंड करके, ठीक है, उसको सम अप कर दो एंड में, समेशन का ये मतलब है। और ये किस चीज़ के इक्वल बी होता है, ये आपका एमसीक्यूज आ सकता है। Also is equal to this one. इसमें क्या है, इंटीग्रेशन है, limits upper limit lower limit और फंक्शन है, और फंक्शन के साथ टू पाई एक्स है। पहले जो हमने रिलेशन पढ़े थे ना इक्वल में, उसमें हम लोगों ने किसके इक्वेट पढ़े थे, एक इंटरवल थी F of X D X पढ़ा था, ठीक है। अब हमारे पास टू पाई एक्स के इक्वल है ये चीज़, ठीक है, ये आपने डिफरेंस याद रखना है। उसके बाद आपने सिलेंड्रिकल शेल अलोंग वाई एक्सिस की डेफिनेशन आपने याद रखनी है। इसमें क्या होता है, एक आर के आपके पास कोई भी प्लेन है, ठीक है, रीजन है, Y is equal to f x below by x, वही चीज़ बिलो एक्स के नीचे एक्स के ऊपर, ठीक है। The volume of solid generated, तो इस तरह से बनाने से आपके पास एक, एक ऐसी चीज़ आ जाती है, ठीक है, उस सॉलिड यानी कि बड़ी भी होती है, ठीक है, और वाई एक्सिस पे, तो उसका फार्मूला आपने बस ये याद रखना है। ये वही चीज़ ऊपर जो बताई है कि ये, ये जो चीज़ है बेसिकली ये इस चीज़ के इक्वल है। अगर तो आपको कह रहे हैं कि आप वॉल्यूम ऑफ सिलेंड्रिकल शेल निकालें, आपको फंक्शन दे रहे हैं, इंटरवल दे रहे हैं, तो आप इसको क्या कर सकते हो, आप दो तरीक़ों से कर सकते हो, ठीक है। फंक्शन आपको अगर गिवन है उसके साथ टू पाई एक्स लगा के इंटरवल को लगा के आप सॉल्व आउट कर सकते हो। एक ये कर सकते हो और एक ये कर सकते हो कि आप टू यहाँ पे एक्स एफ एक्स के डेल एक्स की डेल एक्स के निकाल के दोनों इंटरवल को सब्ट्रैक्ट करके डिवाइड करके एन से और एफ एक्स के का डेरिवेटिव लेके इसको सॉल्व आउट करके सम अप कर सकते हो एंड में, ठीक है। ये दो मेथड है, ये मेथड ईजी होता है ज़्यादा, ठीक है। तो यहाँ पे देखें आपके पास एक एग्जांपल गिवन है, सिलेंड्रिकल शेल फाइंड करना है, तो आपको मैंने क्या कहा है, सिलेंड्रिकल शेल का ये फार्मूला है या फिर ये फार्मूला है, आप देख लें आपने कौन सा अप्लाई करना है, क्योंकि ये दोनों चीज़ें इक्वल हैं, ठीक है। इसमें आपको क्या गिवन है यहाँ पे देखें, y is equal to square root of x, ठीक है। आपके पास एक फंक्शन गिवन है, एक इंटरवल गिवन है। अब आपकी मर्ज़ी है, आप यहाँ पे फंक्शन और इंटरवल डाल के निकालो या यहाँ पे डाल के, ठीक है। तो ये यहाँ पे डाल रहे हैं क्योंकि ये इजी होता है, उसमें ज़्यादा मेहनत होती है, ठीक है। तो यहाँ पे इन्होंने क्या किया है, टू पाई एक्स सबसे पहले लिखा है और फंक्शन जो था square root of x, square root of x लिखा और डी ऑफ एक्स लिखा है क्योंकि फंक्शन के अंदर एक्स वेरिएबल है। इंटरवल आपके पास वन से लेकर फोर तक थी, तो अपर लिमिट और लोअर लिमिट दे दी। अब हमने क्या करना है, वॉल्यूम को कैलकुलेट करना है, कैलकुलेशन की और ये फाइनली मेरे पास आंसर आ जाएगा। बस आपको यहाँ पे फार्मूला याद होना चाहिए, बाकी आप कर सकते हो। ये आपने एक फार्मूला यहाँ पे याद रखना है, surface area two pi x f of x, ठीक है। Two pi x f of x को हम सरफेस एरिया कहते हैं। ये surface area of cylindrical shell as M C Qs ये आ सकता है। उसके बाद यहाँ पे वही बार बार एग्जांपल दे रहे हैं यहाँ पे भी, इसमें इसकी कंडीशन थोड़ी सी डिफरेंट है। यहाँ पे देखिए सिलेंड्रिकल शेल निकालना है, आपके फ़ौरन माइंड में आ जाएगा कि इसके जो हमने ऊपर फार्मूला किया है इक्वेट करेंगे तो दो फार्मूले लगते हैं। तो उसके लिए मेरे पास क्या होना चाहिए, एक इंटरवल होनी चाहिए और एक फंक्शन होना चाहिए। अब यहाँ पे कंडीशन डिफरेंट है, क्या यहाँ पे देखिए फर्स्ट क्वाड्रेंट की बात हो रही है, कह रहे हैं ये हमारे पास क्वाड्रेंट होते हैं, फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ। ये एक्स होता है, यहाँ पे एक्स नेगेटिव होता है, यहाँ पे वाई होता है, यहाँ पे वाई नेगेटिव होता है, ठीक है। अब बात क्या हो रही है, फर्स्ट क्वाड्रेंट का मतलब है कि जो काम करेंगे हम यहाँ पे करेंगे, यानी कि जहाँ पे एक्स भी पॉजिटिव होता है वाई भी, यहाँ पे इसके अंदर काम होगा सारा, ठीक है, इसके अंदर काम होगा। और उसके बाद y आपके पास x के इक्वल है और y एक्स स्क्वायर की। अब हमें यहाँ पे दो फंक्शन y दो गिवन है और हमें इंटरवल नहीं गिवन। अब हमने करना क्या है, सबसे पहले ये देखें दोनों y के इक्वल है, तो यहाँ से हम x is equal to x square करेंगे, x minus x square is equal to zero, this implies x common ले लेंगे, one minus x is equal to zero. अब दो एक्स हैं, ठीक है, अब x is equal to zero अलग कर लेंगे और one minus x is equal to zero अलग कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ से x ज़ीरो आ गया और यहाँ से x is equal to plus one आ गया, ठीक है। यहाँ से पहले हम लिमिट्स को निकालेंगे, यहाँ से लिमिट को निकाल दिया है। अब आपके पास फंक्शन दो हैं, एक नहीं है, तो आपने दो वाली कंडीशन को यूज़ करना है। अगर तो यहाँ पे हाँ दो वाला ये वाला फार्मूला लगाना है, सॉल्व आउट करना है, आपके पास आंसर आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे नेक्स्ट 36 lecture को भी इसी वीडियो में कवर आउट करते हैं, ठीक है। Length of a plane curve, एक प्लेन कर्व की अब हमने लेंथ निकाली, एक प्लेन सीधा सा कर्व है, इसकी डेफिनेशन आपने याद कर लेनी है। इसमें हमारे पास होता क्या है, इंटरवल्स होती हैं, फंक्शन होता है और आपको लेंथ निकालनी होती है। ये आपके पास इंटरवल है, ये फंक्शन है और अब इसकी लेंथ आपको पता होगा बेसिकली किसको कहते हैं, लंबाई को, आपने पढ़ी होगी छोटी क्लासेस में लेंथ, ठीक है। ये सारा आप रीड आउट कर लेना, इसमें से कोई ना कोई एमसीक्यूज आ जाता है। यही बात हो रही है वही कि अगर हम लेंथ निकालना चाहते हैं किसी चीज़ की तो निकाल सकते हैं, लेकिन अगर एक रस्सी है, ठीक है, इसकी लेंथ अगर इसके हम छोटे छोटे टुकड़े काट रहे हैं, तीन जगहों से काट रहे हैं, तो हम L X one, L X two, L one, L two, L three ऐसे, ठीक है, इसको स्प्लिट कर देंगे। वही यहाँ पे ये सारी वही बात हो रही है। फिर हम उसके डेल एक्स को भी तोड़ेंगे, ठीक है, हर चीज़ को। इसका बेसिकली फार्मूला देख लेते हैं, ये ये इसमें हम क्या करते हैं, इंटरवल्स आपको पता है ना, डेल एक्स के का स्क्वायर प्लस डेल वाई का स्क्वायर, ठीक है। Length is equal to del of x plus del of y निकाल के स्क्वायर रूट। अब इसको अगर स्प्लिट कर इसके पीसीस कर रहे हैं तो फिर के पीसीस करेंगे, जितने भी पीसीस होंगे उनको हम के कह देंगे, ठीक है। यहाँ पे ये वही बात हो रही है, ये चीज़। अब हमने अगर डेल वाई के निकालना है तो वो हमारे पास किसके इक्वल होता है, f x k minus f x k minus one. एक फंक्शन एफ एक्स के एक फंक्शन है लेट्स सपोज, ठीक है, और minus f x k minus one का मतलब है उससे पीछे वाला function. Let's suppose f two minus f one is equal to del y two. अगर वाई टू निकालना है तो ये, अगर वाई थ्री निकालना है तो वाई थ्री वाई टू, इस तरह से, ठीक है।
ये दो फार्मूले याद रखने। समेशन एल के का फार्मूला ये one plus f dash of x k dash का स्क्वायर डेल एक्स के, ठीक है। बस ये तीन फार्मूले हैं इस लेक्चर में अभी तक जो आपने याद रखने हैं। One plus f dash of, ये, ये क्या चीज़ है, यहाँ पे डी एक्स और यहाँ पे मैंने आपको बताया था एफ डैश ऑफ एक्स का मतलब भी डेरिवेटिव होता है, d y by d x का भी डेरिवेटिव होता है, डी, डी वन का भी, एफ वन का भी, एफ स्टार, सब का मतलब होता है डेरिवेटिव, ठीक है। आज के लेक्चर में हमने क्या किया एक दफ़ा फिर देख लेते हैं। हमने लेंथ, लेंथ अगर निकालनी है तो कैसे निकालनी है, इसकी अगर एग्जांपल आ जाए लेंथ की तो आपने करना क्या है, अगर आपके पास एक्स एक्सिस पे इंटरवल्स होंगे, यहाँ पे देखिए पहले आपको जो इंटरवल्स होती थी, ये इंटरवल्स गिवन थी ए बी, ठीक है। आप क्या करते थे, डेल एक्स कैसे निकलता था, ये लेट्स सपोज ए है, ये बी है, वैल्यू गिवन होती थी b minus a divided by n करते थे, ठीक है। डेल एक्स तो आ गया, अब हमने ये डेल एक्स आ गया, अब हमने अगर इसका स्केयर ले लेंगे, डेल वाई निकालना है तो वो कैसे निकलता है, डेल वाई के लिए आपने ये फार्मूला लगाना है। आपके पास दो फंक्शन होंगे, ठीक है, दोनों फंक्शन को सब्ट्रैक्ट करोगे डेल वाई आ जाएगा, उसको इस फार्मूले में पुट करोगे आपके पास लेंथ आ जाएगी, ठीक है। यहाँ पे आज के लेक्चर को स्टॉप करते हैं। आई होप कि आज का लेक्चर आपको अच्छे से समझ आ गया हो।